हेलो नमस्कार दोस्तों, स्वागत करते हैं आप सभी का आपके अपने YouTube channel login study पर। bstc 2023 परीक्षा की तैयारी करने वाले सभी स्टूडेंट्स के लिए आज का अपना वीडियो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाला है, क्योंकि दोस्तों देखो आज की इस सेशन में हम बात करने वाले हैं आपका जो एग्जाम है उसके बारे में। दोस्तों आज पेपर में भी आ गया है कि एग्जाम बिल्कुल अगस्त के लास्ट सप्ताह में होने वाला है। तो आज दोस्तों 15 जुलाई हो गई है और 15 जुलाई और बात करें अब एग्जाम की तो लगभग कुल 40 दिन अप्रोक्स दोस्तों मिल रहे हैं आपको तैयारी के लिए। तो अब तैयारी 40 दिन में कैसी करनी है, अगर आपने अभी तक बिल्कुल भी तैयारी नहीं की तो भी देखिए दोस्तों ये वीडियो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है और जिन्होंने भी पहले से तैयारी स्टार्ट कर दी थी उनके लिए भी शानदार वीडियो रहने वाला है। तो इसको लास्ट तक ज़रूर देखना है। 450 नंबर की एक कंप्लीट आपको प्रोसेस बताने वाले हैं। अगर आप ऐसा ही पढ़ते हो तो 450 नहीं, आप आराम से 480 नंबर भी लेकर आ सकते हो। सबसे पहले दोस्तों बात करें, अगर आप चैनल पे पहली बार जुड़े तो चैनल को Subscribe कर लेना। रेगुलर दोस्तों यहाँ पर क्लासेज और पिछले 3-4 साल से bstc की प्रॉपर तैयारी आपको करवाई जाती है। देखो चार चालीस दिन की जो रणनीति है वो हम दोस्तों बात करेंगे। आपका जो एग्जाम है वो अगस्त के लास्ट सप्ताह में होने वाला है। आज के पेपर में दोस्तों दिया हुआ था। अब 40 दिन में आप क्या-क्या पढ़ना है, 400 नंबर कैसे लेकर आना है, तो सबसे पहले दोस्तों देखो जो आपका एग्जाम है उसमें टोटल जो सब्जेक्ट है वो कितनी रहने वाली है, 4 सब्जेक्ट रहने वाली है, जो कि आप लोग अच्छे से भली भांति जानते होंगे। एक राजस्थान जीके है, एक दोस्तों रीजनिंग है, इसके अलावा शिक्षण अभिरुचि और हिंदी और इंग्लिश, ये 4 सब्जेक्ट आपके एग्जाम में रहने वाला है। अब आप आराम से जो नंबर है वो आसानी से कौन से सब्जेक्ट में लेकर आ सकते हो, सभी जानते हैं कि शिक्षण अभिरुचि एक ऐसा सब्जेक्ट है जिसमें कम पढ़ने पर भी शानदार नंबर लेकर आ सकते हैं। और आपको कितना पढ़ना है, कैसे पढ़ना है, कंप्लीट बताएंगे। अभी वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना दोस्तों। देखो सबसे पहले दोस्तों हम शिक्षण अभिरुचि की बात करेंगे। अगर आप शिक्षण अभिरुचि दिन में 30 मिनट भी पढ़ते हो, 30 मिनट दोस्तों एक दिन में शिक्षण अभिरुचि पढ़ते हो तो आराम से शिक्षण अभिरुचि के एग्जाम में 45 क्वेश्चन कर सकते हो। 45 क्वेश्चन आराम से कर सकते हो अगर 30 मिनट भी इसे टाइम दोगे तो। अब देखो दोस्तों 30 मिनट देना है शिक्षण अभिरुचि को। इसके अलावा दोस्तों बात करें हिंदी और इंग्लिश की, हिंदी और इंग्लिश को देखो आपको डेली इंग्लिश के कुछ ना कुछ क्वेश्चन देखते, देखते रहना, क्योंकि इंग्लिश के दोस्तों ओनली क्वेश्चन आएंगे 20 क्वेश्चन। 20 क्वेश्चन का मतलब हो गया 60 नंबर इंग्लिश के और 30 क्वेश्चन क्या हिंदी के, तो 30 क्वेश्चन का मतलब दोस्तों क्या हो गया यहाँ पे 90 नंबर हिंदी के। मतलब हिंदी का यहाँ पर वेटेज ज़्यादा है, इंग्लिश का वेटेज थोड़ा कम है। इंग्लिश के लिए आपके लिए क्लासेज भी लगा रहे हैं बहुत जल्दी दोस्तों। इसके अलावा इंग्लिश के आपको जो प्रीवियस ईयर के पेपर है वो भी देखते रहना है। तो इंग्लिश और हिंदी की बात करें, इसको अगर आप टाइम देना चाहते हो तो लगभग दोस्तों ऐसे मान लीजिए आप इसे दे सकते हो लगभग 1.5 घंटा, ठीक है ना, आप इसे लगभग 1.5 घंटा दे सकते हो। तो 1.5 घंटे में दोस्तों आराम से अगर आप इसे टाइम दोगे तो हिंदी और इंग्लिश के 40 क्वेश्चन आप आराम से कर सकते हो, दोनों के कुल मिलाकर 40 क्वेश्चन कर सकते हो। अब दोस्तों बात हुई रीजनिंग और जीके।
यही जो दोनों सब्जेक्ट है वही आपको एग्जाम में ऊपर लेकर जाएंगे, मतलब आपके नंबर बढ़ाने वाले सब्जेक्ट दोस्तों यही है, क्योंकि इन दोनों में तो लगभग सभी के नंबर समान आने वाले हैं। शिक्षण अभिरुचि और हिंदी इंग्लिश में तो सभी के नंबर है वो इक्वल ही रहने वाले हैं। जो नंबर है वो देखो दोस्तों यहाँ पर डिफरेंस आने वाला है। राजस्थान जीके कैसे याद करें सर, राजस्थान जीके तो याद ही नहीं होता। तो इसके लिए दोस्तों मैं आपको पहले भी कहता था और अब भी यही कहूँगा कि राजस्थान जीके को आप एक क्लास अगर लो तो उस क्लास को कम से कम आपको तीन से चार बार क्या करना है, रिवाइज करना है, मतलब लिखकर उसको पढ़ना है। दोस्तों राजस्थान जीके को दिन में कम से कम आपको तीन घंटे, तीन घंटे राजस्थान। अब ऐसे बोलोगे सर इतना ज़्यादा राजस्थान जीके, क्योंकि दोस्तों राजस्थान जीके आपके जो आगे आप तैयारी करोगे रीट के एग्जाम का, सेकंड ग्रेड फर्स्ट ग्रेड, तो उसमें भी राजस्थान जीके काम आएगा। तो क्यों ना अभी से राजस्थान जीके को थोड़ा ज़्यादा फोकस कर लो ताकि ये आपके भी आगे भी काम आता रहेगा। तीन घंटे आप राजस्थान जीके को पढ़ोगे आराम से दोस्तों चालीस क्वेश्चन यहाँ पर भी आप कर सकते हो। रीजनिंग की बात करें, रीजनिंग देखो दोस्तों जो राजस्थान पुलिस है इसमें भी रीजनिंग आती है, सीईटी एग्जाम में भी। तो रीजनिंग अगर आप आगे कंपटीशन की तैयारी करना चाहते हो तो रीजनिंग को भी थोड़ा ज़्यादा टाइम दे दीजिए। रीजनिंग को दोस्तों कम से कम आपको दो घंटा रीजनिंग को देना है। तो रीजनिंग में अगर आप दो घंटा दोगे तो आराम से दोस्तों यहाँ पर भी आप चालीस क्वेश्चन मिनिमम कर सकते हो। ये तो दोस्तों मिनिमम बता रहे हैं, मैक्सिमम तो आप पचास तक भी कर सकते हो। रीजनिंग एक ऐसा सब्जेक्ट है जिसमें आप स्कोर है वो पचास के पचास क्वेश्चन कर सकते हो। अगर हम बात करें दोस्तों कुल यहाँ पे कितने नंबर हो गए, तो देखो यहाँ पे जो क्वेश्चन का वेटेज है वो हो गया, बात करें दोस्तों तो एक सौ पैंसठ क्वेश्चन है ना, एक सौ पैंसठ क्वेश्चन का मतलब दोस्तों नंबर यहाँ पे बहुत ज़्यादा होंगे। देखो चार सौ पिचानवे नंबर हो गए। चार सौ पिचानवे नंबर मत मानिए आप, तो ऐसे सोच लीजिए कि चार सौ पचास नंबर कैसे लेकर आना है। तो दोस्तों जहां पर भी मान लीजिए जो भी सब्जेक्ट आपका थोड़ा हार्ड लगता है उसमें थोड़े नंबर कम कर लेना। तो अगर ये तरीका आप देखो कितना घंटा हो गया, तीन और दो पाँच और एक मतलब पाँच और दो सात घंटे, सात घंटे तो दोस्तों आपको ये पढ़ना है, ठीक है ना। सात घंटे तो आपको क्या करना है, डेली रिवाइज करना है। अब देखो दोस्तों इतना ही थोड़ी ना पढ़ोगे, क्योंकि bstc में फॉर्म लगभग आठ लाख विद्यार्थी भरने वाले हैं। सीट कितनी है, केवल पच्चीस हज़ार सीट है। अब अगर आप सात घंटे आठ घंटे पढ़ते हो तो क्या सात घंटे पढ़ने से आपको सीट मिल जाएगी? मिल तो जाएगी दोस्तों, उसके बारे में कंफर्म नहीं कर सकते। उसके लिए तो आप, आपको थोड़ा एक्स्ट्रा पढ़ना होगा, औरों से थोड़ा अलग ज़्यादा पढ़ना होगा। तो डेली का आपको एक मॉडल पेपर खुद निकालना है, ऐसे नहीं कि हाँ आप यूट्यूब से देख रहे हो, ऐसे नहीं, आपको खुद को प्रैक्टिस करनी है डेली का एक मॉडल पेपर। अब बोलोगे सर हमारे पास में तो मॉडल पेपर नहीं है, तो दोस्तों परेशान क्यों हो रहे हो, आपकी सुविधा के लिए देखो आपको दिया जा रहा है यहाँ पे दस मॉडल पेपर विथ सॉल्यूशन, मतलब दोस्तों उसका सॉल्यूशन भी है। तो अगर आपके पास में बुक नहीं है तो आप Model paper दोस्तों ले सकते हो, कहाँ से मिलेगा अभी हम बताने वाले हैं आपको। सात प्रीवियस ईयर के पेपर मिलने वाले हैं दोस्तों। अगर आपको तैयारी शानदारी करनी है, 450 प्लस नंबर लेकर आना है, तो पिछले सालों के पेपर ज़रूर निकाल लेना, उससे आपको अंदाज़ा थोड़ा पड़ेगा, मतलब कि कैसे परीक्षा में क्वेश्चन आते हैं। दस फुल टेस्ट पेपर, अगर आप चाहते हो कि सर हमें तो टाइम नहीं मिल पाता, नहीं तो एग्जाम में क्वेश्चन तो सारे हो जाते, तो टाइम, उस टाइम को मैनेज करने के लिए कि हमें तीन घंटे का जो पेपर होता है और तीन घंटे में 200 क्वेश्चन करना है और 200 क्वेश्चन करने के बाद में भी टाइम बचाना है, उसके लिए दोस्तों एक शानदार आपको प्रैक्टिस करनी होगी। 10 फुल टेस्ट पेपर आपको क्या है दोस्तों, ये सब कुछ दोस्तों आप सभी के लिए लेकर आए हैं बिल्कुल और बिल्कुल दोस्तों। कितने ओनली देखो दोस्तों अभी ऑफर चल रहा है और इस ऑफर में इक्यावन रुपये में दोस्तों ये सब कुछ आपको मिल रहा है। अगर आप लोग कोड लगा देते हो BSTC 2023 तो ये शानदार तैयारी, मतलब दोस्तों सात घंटे तो वो हो गए थे, सात घंटे के बाद में तीन घंटा आपको इनको देना है, तीन घंटा, तीन घंटा आपको दोस्तों क्या देना है, Model paper. देखो आपके एग्जाम के चालीस दिन बचे हुए हैं, चालीस दिन में से दोस्तों सत्ताईस दिन का मैटर तो यहाँ पर हो गया, सत्ताईस दिन का मैटर तो हमने यहाँ पर दे दिया। डेली अगर एक Model paper निकालोगे, अगले दिन अगर टेस्ट दोगे, अगले दिन अगले दिन दोस्तों अगर प्रीवियस ईयर का पेपर निकालोगे तो सत्ताईस दिन में सत्ताईस पेपर तो आपके ऐसे निकल जाएंगे। और बाकी दोस्तों क्लासेज लेते रहिए, आपके लिए देखो क्लासेज चला रहे हैं यहाँ पे सभी क्लासेज। अगर आपने अभी तैयारी शुरू की है ना, सभी क्लासेज की प्लेलिस्ट दोस्तों हमने बना दी आपके लिए, ताकि आपको कोई दिक्कत नहीं होगी। आराम से आप प्लेलिस्ट में जाओ, क्लासेस देखो और सिलेबस है दोस्तों सभी आपको जो जितना भी सिलेबस है एकदम नवीनतम पैटर्न के अकॉर्डिंग करवाया गया है। BSTC का सिलेबस लगभग हमने कंप्लीट करवा दिया। आप अच्छे से तैयारी करो और दोस्तों कोशिश करना कि 450 नहीं 500 नंबर लेकर आओ, ताकि आपको पास की कॉलेज मिल सके और एक साल दोस्तों आपका ख़राब नहीं हो सके। बाकी अगर आपको और कुछ पूछना है तो आप हमें कमेंट करना वीडियो के नीचे, वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना दोस्तों। अगर आपको आज इस वीडियो से कुछ ना कुछ तो ज़रूर सीखने को मिला होगा कि इस इन 40 दिनों में हमें कैसे तैयारी करना है। 27 पेपर आपको दे दिए, 27 दिन तो दोस्तों वैसे करना है, बाकी आपके लिए और कुछ ना कुछ लाते रहेंगे। तो दोस्तों देखो BSTC 2023 कोड लगा देना, सौ रुपये का टेस्ट आपको कितने में मिल जाएगा, केवल और केवल इक्यावन रुपये में मिल जाएगा। बाकी आप ज्वाइन कर लेना Telegram, इंस्टाग्राम, जहां पर आपको हर एक अपडेट BSTC की दी जाती है। Thank you so much, मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much.